दोस्तों, काफ़ी टाइम हो चुका है अगर आपके बजरी तोते ब्रीड नहीं कर रहे हैं, अंडे बच्चे नहीं करते हैं, या फिर आप बिगनर्स हैं, आपने स्टार्टिंग की है बजरी तोतों को पालने की और आप उनसे ब्रीड लेना चाहते हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए ही बनी है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं कुछ बेसिक टिप्स बताऊंगा जिनको आप अप्लाई करें अपने बर्ड्स के साथ, और अगर आपके बर्ड्स अभी तक ब्रीड नहीं की है तो देखिएगा कि आपके bird ब्रीड करना स्टार्ट कर देंगे। देखिए, होता यह है दोस्तों, कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन होती है, बेसिक टिप्स होते हैं जिनको अप्लाई करना ज़रूरी होता है। अगर हम उन चीज़ों पर वर्क नहीं करते हैं तो हमारे bird ब्रीड नहीं करते हैं। तो सेवन आपको कुछ टिप बताने वाला हूँ मैं दोस्तों, आप एक एक करके उनको सब चीज़ों को ध्यान से सुनें और देखें कि आपके बर्ड्स के लिए क्या चीज़ इम्पोर्टेंट है, तो उस चीज़ को आप अपने bird को उसको पूरा कराएं, उसको अप्लाई करें, तो देखिएगा कि आपके बर्ड्स बहुत जल्दी अंडे बच्चे देना स्टार्ट कर देंगे और विद इन दो वीक में आपके यहाँ पर बर्ड्स ब्रीडिंग की एक्टिविटी स्टार्ट कर देंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को पूरा देखें। देखिए दोस्तों, जो मैं आपको बेसिक टिप्स बताने वाला हूँ उसमें सबसे पहला जो मेरा टिप है वो ये है। देखिए दोस्तों, बजरी तोतों में जब तक मेल फीमेल कंफर्म नहीं होता है तो ब्रीडिंग नहीं हो सकती है। किसी भी तरह का कोई भी वर्ड हो, अगर आपने मेल फीमेल कंफर्म नहीं किया तो ब्रीड होना इम्पॉसिबल है। तो इसी तरह से अगर आपको नॉलेज नहीं है कि मेल फीमेल की क्या एग्जैक्ट पहचान होती है, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करें, अपने बर्ड्स का आप हुलिया बताएं, तो मैं आपको बताऊंगा कि आपका वो bird मेल है या फीमेल। तो मेल फीमेल कंफर्म करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। मेल फीमेल कंफर्म करके जब आप केज के अंदर रिलीज़ करेंगे तभी उनकी पेयरिंग होगी, तभी उनकी ब्रीड होगी। तो अपने बर्ड्स पर गौर करें, चेक करें उन्हें कि क्या आपकी बर्ड्स मेल फीमेल कंफर्म है। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। अब दोस्तों, दूसरा जो बेसिक टिप होता है वो ये होता है कि मेल फीमेल आपको कंफर्म पहचान है, लेकिन आपको ये नहीं पता कि आपके बर्ड्स की अभी ब्रीडिंग की एज हुई है या नहीं। देखिए, बजरी तोते जो होते हैं पाँच से छः मंथ की एज में ब्रीड करते हैं। अब मान लीजिए कि आपके जो bird हैं अभी तीन चार महीने के ही हुए हैं, तो वो ब्रीडिंग कैसे करेंगे अगर आप उनसे उम्मीद कर रहे हैं ब्रीड की। देखिए, जब कॉलोनी के अंदर कुछ लोग, जैसे हम लोग ब्रीडिंग कराते हैं अपने बर्ड से, तो उनके जो बच्चे निकलते हैं वो दूसरे बर्ड्स को देखकर चार पाँच महीने में ब्रीड करना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन अगर आप अपने घर बर्ड्स को लेकर आएंगे आपके यहाँ वो पैदा नहीं हुआ, उसने और ब्रीडिंग होते हुए नहीं देखी है, तो पाँच से छः मंथ की एज होने पर ही वो bird ब्रीड करते हैं। तो आप अपने बर्ड्स की एज को कंफर्म करें, देखें आपके बर्ड्स की क्या एज है, तभी आप उनको मटकी प्रोवाइड कराएँ, तभी आप उनसे ब्रीड लेने के बारे में सोचें। अगर आपको अपने बर्ड्स के बारे में कुछ कंफ्यूजन है एज को लेकर, तो आप कमेंट करें, अपने बर्ड्स के बारे में बताएँ, तो मैं बताऊंगा कि आपके bird की कितनी एज हो सकती है। अब दोस्तों तीसरा जो बेसिक टिप होता है वो ये होता है, देखिए काफ़ी भाई को ये पता नहीं होता है कि बिना मटकी लगाए बर्ड जो है ब्रीड नहीं करते हैं। आप ये सोचें कि हमारे bird जो है किसी जो है घास का हम कोई नेस्ट लगा देंगे या फिर जो है कोई नीचे प्लास्टिक का कोई बर्तन रख देंगे या ज़मीन पर ही हमारे bird अंडे दे देंगे, तो ऐसा नहीं होगा। जब तक आप मटकी नहीं लगाएंगे आपके bird अंडे नहीं देंगे। तो करना ये होता है दोस्तों, जब आपके bird मेल फीमेल कंफर्म हो, आपके बर्ड्स की एज कंफर्म हो जाए कि वो ब्रीडिंग के एज पर आ चुके हैं, तब आप उनको मटकी प्रोवाइड कराएं। जब आप मटकी लगा कर देंगे तभी आपके bird जो हैं अंडे देंगे। बेसिक टिप होता है वो ये है कि देखिए bird को जब तक प्राइवेसी नहीं मिलती है वो ब्रीड नहीं करते हैं। आप अपने बर्ड्स को डिस्टर्बेंस कम दें, आप उनके पास कम आए जाएं, उनके केज को ना हिलाएं, उनके पास जो है आपका कोई दूसरा पेट बिल्ली वगैरह या कुत्ता वगैरह कोई आना नहीं चाहिए, कोई चूहे वगैरह या फिर और दूसरी तरह की छिपकली वगैरह कुछ इस तरह की चीज़ें होती हैं तो bird इससे डिस्टर्ब होते हैं। आपको ख्याल रखना है, अपने बर्ड्स को प्राइवेसी देनी है। जब फर्स्ट ब्रीड हो जाती है उसके बाद आप कुछ भी करते रहें, लेकिन फर्स्ट ब्रीड जब तक नहीं होती है तो आपको ख़ास तौर पर अपने बर्ड्स को प्राइवेसी देनी है, देखना है कि आपके बर्ड्स किसी चीज़ से डिस्टर्ब तो नहीं हो रहे हैं। अगर आपको लगता है किसी चीज़ से आपके bird डिस्टर्ब हो रहे हैं तो उस चीज़ को आप सही करें और अपने बर्ड्स को अच्छे से प्राइवेसी दें। अब दोस्तों पांचवा जो मेरा टिप है वो ये है कि देखिए केज का साइज़ और लोकेशन भी ब्रीड को लेकर बहुत ज़्यादा मैटर करता है। देखिए अगर आपका केज का साइज़ बहुत ज़्यादा छोटा है या फिर आपके bird कम है और केज का साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा है तो इस तरह के केज में ब्रीडिंग नहीं होती है। देखिए bird के लिए उनके साइज़, उनकी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग ही केज का साइज़ होना चाहिए। आपके पास एक पेयर है तो उस हिसाब से केज रखें, आपके पास ज़्यादा पेयर हैं तो उस हिसाब से केज का डायमेंशन रखें। कभी कभी कुछ भाई जो होता है छोटे से केज में ही आठ दस bird रख लेते हैं, जिसकी वजह से उनकी पेसिंग ही नहीं होती, बर्ड्स एक दूसरे के साथ फाइट करते रहते हैं। या फिर कुछ भाई जो होते हैं बहुत ज़्यादा बड़ा केज रख देते हैं और bird होते हैं उनके बहुत ज़्यादा कम, तो मेल फीमेल अलग अलग कोने में बैठे रहते हैं और पेयरिंग नहीं होती, ब्रीड नहीं होती। तो केज का साइज़ bird के अकॉर्डिंग रखें जितने आपके bird हैं, और केज की लोकेशन का ख्याल रखें दोस्तों, आपको किस जगह पर केज को रखना है। देखें ऐसी जगह पर केज को रखना चाहिए जहाँ प्रॉपर वेंटिलेशन हो, दिन की रोशनी नज़र आती हो, कम से कम डिस्टर्बेंस हो, प्राइवेसी मिले bird को, ज़्यादा बच्चों का आना जाना ना हो, ज़्यादा जो है वहाँ पर हमारे पेट्स वगैरह ना जाते हों, केज की जगह बार बार चेंज ना होती हो, तो ऐसी जगह आप अपने केज को रखें। लोकेशन अच्छी मिल जाती है बर्ड्स को, वहाँ का एटमॉस्फेयर सूट कर जाता है, तो बहुत जल्दी जो है bird ब्रीड करते हैं। तो इन बातों का भी आपको ख्याल रखना ज़रूरी है। अब दोस्तों छठा जो बेसिक टिप होता है वो ये है कि देखिए आपने bird को लेकर आए और दाना पानी देना स्टार्ट कर दिया, लेकिन कुछ चीज़ें उनको प्रोवाइड कराना ज़रूरी होता है। जैसे कि उनके हाथ में के लिए, डाइजेशन के लिए आपको एक समुद्री सॉरी आपको सेंधा नमक यानी लाहौरी नमक भी केज के अंदर रखना होता है, जिसको bird चाट चाट कर खाते हैं तो उनका डाइजेशन होता है। इसके अलावा कैल्शियम के लिए आपको उनको जो है कैल्शियम ब्लॉक और जो है समुद्री झाग केज के अंदर रखना होता है। ये कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं जो आपको अपने बर्ड्स के केज में हमेशा रखनी होंगी। इससे जो है आपके बर्ड्स की जो है न्यूट्रिशन जो है पूरी तरह से उनको मिलता है और आपके बर्ड्स के अंदर किसी तरह की विटामिन और कैल्शियम की कमी नहीं होती है। अब दोस्तों लास्ट जो सेवन टिप है वो ये है कि आपको अपने बर्ड्स को बैलेंस डाइट देनी है। खाली कंगनी या बाजरा खिलाने से काम नहीं चलेगा दोस्तों, आपको कंगनी, बाजरा और सूरजमुखी के बीज मिक्स करके देने हैं। उसकी क्वांटिटी क्या रखनी है आप कमेंट करें तो मैं आपको बता दूंगा किस तरह से आपको सीड मिक्स बनाना है। उसके अलावा आपको डेली चेंज कर करके सॉफ्ट फूड भी देना है। अगर आपके bird सॉफ्ट फूड नहीं खाते हैं या सॉफ्ट फूड किस तरह से प्रॉपर डाइट प्लान क्या होना चाहिए, उसका चार्ट क्या होता है, अगर उस पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करें तो उस पर भी मैं आपको एक वीडियो बनाकर दे दूंगा। तो इस तरह से दोस्तों ये सब चीज़ें ज़रूरी चीज़ें होती हैं जिनको आप अपने बजीज parrot के साथ अप्लाई करें, देखें आपकी क्या मिस्टेक है, क्या कमी कर रहे हैं आप, उस चीज़ को चेंज करें। देखिएगा कि आपके बर्ड्स जो हैं दो हफ्ते के अंदर ब्रीडिंग की एक्टिविटी स्टार्ट करेंगे और आपके यहाँ ब्रीड भी होगी। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, चैनल को करें सब्सक्राइब। इजाज़त दें, अब मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। Okay, good bye.